नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Vastu Guru में। दोस्तों, क्या सच में घर की बहू से आटा गुनवाने पर पति का भाग्य खराब हो जाता है? दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं, क्या घर की बहू के हाथों से अगर रोटी बनती है तो क्या सच में घर बर्बाद हो जाता है? अगर घर जल्दी बर्बाद हो जाता है तो उसका क्या कारण होता है? दोस्तों, हर महिला चाहती है कि उसका घर परिवार उत्तम रहे और उसके घर परिवार में हर सदस्य खुश रहे, लेकिन कुछ ऐसी गलतियां होती है जो जाने अनजाने में होती है और जो हमारे लिए दुखद हो जाती है और जिसका परिणाम घर के हर सदस्य को भुगतना पड़ता है, जिसका कारण होता है दोस्तों हमारे द्वारा बनाए जाने वाला खाना। दोस्तों, रसोई घर जहां महिलाओं का राज होता है, इनके बगैर कोई भी पुरुष अपनी सुबह की शुरुआत सही तरीके से कर ही नहीं सकता। रसोई घर में बना स्वादिष्ट नाश्ता और दोपहर में बनी खाना व्यक्ति में नई ऊर्जा का संचार करती है। दोस्तों, घर में जो कोई व्यक्ति पौष्टिक भोजन करता है, शुद्ध भोजन करता है, उसकी आत्मा भी सात्विक होती है और उसको नए-नए विचार आते हैं। लेकिन अगर वह कोई गलत खाना खाता है तो उस व्यक्ति को नकारात्मक विचार आते हैं और वह व्यक्ति ज़्यादा कुछ सोच नहीं पाता, ज़्यादा कुछ तरक्की नहीं कर पाता है। दोस्तों, जानकारी के मुताबिक आटों के गूंदने के बाद उसमें कई रासायनिक परिवर्तन आने लगते हैं। ऐसे में ताज़ा आटे से बनी रोटियां सेहत के लिए बहुत लाभकारी मानी गई है, लेकिन देर के रखे गए आटे में कई सारे बैक्टीरिया पनप जाते हैं जो सेहत के लिए बहुत ही नुकसानदायक है। आपको बता दें कि जब घर के लिए बहुत सारा आटा गूंद लिया जाता है तो उसे कुछ महिलाएं फ्रिज में रख लेती है, जो कि बहुत ही गलत बात है। फ्रिज में आटे को स्टोर करने से उसमें सी एफ सी गैस और हानिकारक किरणें उसमें खराबी पैदा करती है। ऐसे में आटे में पोषक तत्व सब खत्म हो जाते हैं और ऐसे आटे से बना कोई भी पदार्थ बहुत ही नुकसानदायक है। अगर हम आयुर्वेद की बात करें तो बासी रोटियां कभी भी नहीं बनाना चाहिए, लेकिन महिलाएं ऐसा तब करती है जब वह आटे को दोबारा नहीं गूंदना चाहती है। लेकिन यह गलती आपके परिवार पर भारी पड़ सकती है। दोस्तों, इन गलतियों को सुधार ले ताकि आपके जीवन में हमेशा माता अन्नपूर्णा की आशीर्वाद बने रहे। तो comment में आप जय माँ अन्नपूर्णा जरूर लिखें और हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें।